दोस्तों नवस्कार कैसे हैं अब मैं राज गुपता फाउंडरोप राज में दिर्दा नरख का बहुत-बहुत सवागित करता हूं अपनी इस न्यूग ग्लास में गाइस आज हम से गाएंगे बैक का हैंड और बैक हैंड में आज हम लगाएंगे पिक अपकर डिजाइन कुछ इस प्रकार से और दिखें गाइस यह बनाने के दो तरीक है आप चाहें तो डारेक्ट एपलाई कर सकते हैं इस तरह से नहीं तो आप आउटलाइन बनाके भी इसको ड्रॉव कर सकते हैं आउटलाइन बनाके कैसे बनता है वह अब पताएता हूं और दोनों में कितना परगाता है वो भी समझ जाए है अब ठीक है यहां पर आप बनाएए इस तरह से राउंड सरकल का डिजाइन ठीक है इसके उपरा बनाएए स्मॉल सरकल कुछ इस तरह से और आपको कौन को स्कीन से टच करके पुश करना है लाइक दिस वन इस तरह ठीक है अब यहां पर हम आउटलाइन देंगे कुछ इस तरह से यहां टच करेंगे पुश करेंगे इस तरह से हम बनाएंगे ड्रॉप कर डिजाइन कुछ इस तरह ठीक है अब आपको यह जच करना है यह अच्छा लग रहा है कि यह अच्छा लग रहा है ठीक है दोनों अपनी जगा बैटर है दोन अब इसके उपर हम बनाएंगे small circle का design like this one ठीक है यहाँ पर हम बनाएंगे यह drop का design जब आप drop बनाएं तो छोटे बनाएं region जितने चोटे बनेंगे उतने ज़्यादा आपके इसमें cuts आएंगे जितने अच्छे cuts आएंगे जितने ज़्यादा उतना इसका बढ़िया look आएगा ठीक है इस तरह से आप बनाएं यह drop का design यह guys flower है इसको हम बोलते हैं रोज का design यह गुलाब का pattern है जो की modern design है ठीक है इस तरह से clear हो गया आप हम क्या करेंगे यहां पर आप इस के ऊपर बनाएं यह लीप का pattern यह opening का design है ठीक है यहां पर आप layer बनाएं इस तरह से and इदर भी आप layer बनाएं कुछ इस तरह ठीक है layer देने के बाद जैसे माली ची यहां जगया बची हुई है तो आप यहां पर लीप बना दीजिए and बगल में आप layer देदीजिए इस तरह से यहां पर वी लीव बनाएं कुछ इस तरह से और यह पर भी लिव ठीक है क्लियर एंग अब क्या करना है वो समझना यहां पर अप टच कर रहें पुस कर रहें यह बनाय करेंगा है ठीक है और यहां पर जो मैंने यह लीप का डिजाइन दिया है इसको आपने फटा-फट से फिल करना है इस प्रकार से आपको एकदम स्टेट लेयर देनी है कुछ इस तरह से एक एक लेयर को जब आप परफेक्ट तरीके से बनाओं तो इसका लोग कहीं ना कहीं इस तरह से बनेगा ठीक है आप चाहें तो गाइस इसके अंदरर डिजाइन बट मुझे लगता है से यह से बैटर लेयर लगती है ठीक है यह guys shade हो गया ठीक है इस तरह से रीजन इसका color अच्छा आएगा बट इसका color अच्छा नहीं आता है ठीक है फिर भी हम यहाँ पर try कर रहा है यहाँ पर guys हम बनाएंगे layer design कुछ इस तरह से ठीक है हम एक एक layer को perfect तरीके से बनाएं guys कई बार क्या होता है जो हमारे client होते हैं उनकी हाथ पर backs होती है कई बार नहीं होती है ठीक है तो उनके hair से हमारी lines भी distract हो सकती है तो अपनी lines को perfect तरीके से बनाएं कोशिच करें कि touch करके बनाएं skin से ठीक है इस तरह से गाइस आप बनाएंगे हम पिकॉक कर design ठीक है और पिकॉक कर design कैसे बनेगा वह आप ध्यांत समझिए सबसे पहले हम कुर्ण कुछ चीज़े clean करेंगे यहां पर हम बनाएंगे एक लीप के अकार कर design कुछ इस तरह से ठीक है आपको यह बहुत ध्यांत समझना है इस तरह से आप बनाएंगे इस design को clear हो गया इसे बनाने के बाद आप इसके उपर outline को draw कीजिए इस तरह से थोड़ा gap देके बहुत minor सा gap हो ज्यादा gap भी नहीं होना चाहिए ठीक है clear है अब हम क्या करेंगे यहां हम touch करेंगे push करेंगे इस तरह से उपर की तरफ इसको हम turn करेंगे और यहां पर हम एक goal round shape में इसको turn कर देंगे जिस तरह से मैंने यह दिया हुआ है ठीक है इसको करने के बाद अब आपको बहुत ध्यानते समझना है यहां touch करें push करें इस तरह से गरदन बनाएए pick up की और यहां पर हम इस तरह जिसको नीचे की तरफ लेयर देंगे ठीक है कुछ इस तरह और यहां पर हमने outline दिये कुछ इस प्रकार से clear है गाइस इन चीजों को बहुत ध्यानते समझना है दिख रहा है आपको यहां पर हम इस तरह से बनाएंगे इसकी चोंच pick up की ठीक है यह चोंच बनाएए चोंच बनाने के बाद यहां पर हम outline बनाएंगे इसकी गर्दन पर एक एक outline को हमें बहुत ही finishing से और बहुत ही अच्चे से बनाना है कुछ इस तरह से और outlines को draw करना है चार से पांच बार ठीक है मैंने यह चार वर दिया तो मैं यहां भी पांच बार देता हूं ठीक है इस तरह से इसको बनाने के बाद देखिए हमारे पास दो विकल्ब होते हैं या तो आप इसकी eyes दो है वो लंबे मनाईए ठीक है तो guys हम लंबे मना बना के हम इसकी eyes बनाएंगे कुछ इस तरह से एकड़म गोल ठीक है गोल इसलिए guys जब इसकी जो पिकोग होती है अगर इसका मूह लंबा है तो इसकी आउंक अब लंबी बनाए अगर बना है थेक है और इसके उपर गाइस हम बनाएंगे सबसे पहले जो इसका oningen का design होता है लाइक कुछ इस तरह से एक round circle दिया इस तरह से मैं layer दूँगा again दी, again layer दी again guys मैंने आपर एक यह design दिया है, ठीक है and इस तरह से guys मैं आपर इसको turn करूँगा round circle दे, ठीक है guys, clear है यह pickock के opening का design है guys अब यह बन जाए, ठीक है तो आपको करना क्या है आपको यहाँ पर इस तरह से बनाना है एक round circle का design कुछ इस तरह से इसको बनाने के बाद आपको यहाँ पर यह बनाने है drop के design again drop बनाना है, ठीक है इन चीजों को बहुत ध्यान दे समझना है कहाँ पर क्या बनाना है और कैसे बनाना है अब हम यहाँ पर इस तरह से outline देंगे touch किया, push किया touch किया, push किया, ठीक है पाँच outline दी है पाँच outline को देने के बाद यहाँ पर हम बनाएंगे small circle के design ठीक है अब guys, यहाँ पर हम बनाएंगे round circle, ठीक है मैंने आपको बहुत बार round circle guide किया है, कैसे बनते हैं जितनी आप finishing से बनाओगे उतने बढ़िया आपके design उबर के आते हैं, ठीक है guys, यही design मैंने लगाया था जब मैं UP किया था, सिवानी कुमारी पर backhand पर design लगाया था यही ठीक है, और बहुत से बच्चों ने कमेंट किया, कि sir, आप भी मुझे इस type का design सिखाएं, जो आपने pickock इनके हाँ पर लगाया है, ठीक है तो guys, यह वही design है अब हम क्या करेंगे, जो यह वाला बनाएंगे, small circle के design कुछ इस तरह से इसके उपर हम बनाएंगे यह round circle कुछ इस तरह एक-एक round circle को हम finishing से बनाएंगे अब यहाँ पर हम इसको bold करेंगे, like this one इस तरह जितना बढ़िया गया इसको bold करेंगे ना उतना अच्छा इसका look आएगा ठीक है और जब इसका color आएगा ना तो मतलब ultimate मजा जाएगा सच मतार हूं है अब यहाँ पर हम बनाएंगे इस तरह से outlines करेंगे bold peacock को कुछ इस तरह से दिख रहा है आपको अब यहाँ पर हम इसको अराम से bold करेंगे कुछ इस तरह से यहाँ इसको मदवनी को भरेंगे तो मदवनी को भरना बहुत easy है लेकिन अगर आप सही तरीके से मदवनी को bold करते हो तो आपकी finishing अलगी next level पर आएगी ठीक है कुछ इस तरह से इध्यान रखें आप इसकी चोच के लिए हम touch करेंगे push करेंगे और की तरब layer देंगे clear है guys यह बन गया ठीक है अच्छा लग रहा है आपको पिकॉक अब हम क्या करेंगे वह बहुत त्यान से समझी है यहाँ पर हम देंगे दो outline पहली and दूसरी ठीक है इसको बनाने के बाद हम क्या करेंगे इस तरह से बनाएंगे यह design कुछ इस तरह से यह वाला design कुछ इस तरह यह design and यह ठीक है इसी तरह से हमने यह दिया हुआ है इसको हम cover up करेंगे कुछ इस तरह जो जगह बची हुई है इसको हम कर देंगे bold ठीक है bold कैसे करना है जो outline हमने दीती नहीं यह पर इसको हम touch करेंगे push करेंगे और एक बार में bold करेंगे ठीक है यह ना हो कि आप बार बार कौन को repeat कर रहे हो इस तरह से ठीक है इसको हम करेंगे bold bold करना बहुत ही जीए लेकिन मैंने फिर वही बात जब आप मदवनी बनाते हैं तो आपका जो structure है उसको आप अच्छे से बना दें बाकी सारा automatic बढ़िया बनेगा ठीक है कुछ इस तरह से clear है यह बना दिया हमने इसका structure pick up का आप चाहें तो बीच की जो line है इसको आप bold कर सकते हैं नहीं तो यह ऐसे भी अच्छी लग रही थी guys यह pick up का बन गया structure ठीक है अब जो मैंने यहां पर opening दीती अब अगर इससे इसको connect करना हो ठीक है for example तो हम इसको connect कैसे करेंगे वो आप समझिये simply आप क्या करें इस तरह से आप बनाए यह design outline का ठीक है यहां पर आप बनाईए layer कुछ इस तरह then again one layer बनाईए कुछ इस तरह clear है guys करना के है यह touch करेंगे push करेंगे नीचे की तरह layer और इसको नीचे की तरह joint कर देंगे इस तरह से और यहां बनाएंगे dot की design जो की हम हमेशा बनाते हैं कुछ इस तरह ठीक है अब guys जो यह वाली line है यहां पर हम बनाएंगे small circle दो बार कुछ इस तरह से और दो बार कैसे बनते हैं वो मैं आपको guide करता हूं जैसे मैंने यह बनाया small circle इसी के उपर हम one time repeat करेंगे कुछ इस तरह से ठीक है इस परकार और guys यह पूरा में यहां तक बनाएंगे फटावट कर लेते हैं यह बना दिया अब यहां पर हम इस तरह से touch करेंगे push करेंगे यह बनाएंगे drop के design ठीक है यह guys मैंने इसको यहां तक joint कर दिया अब हम बात करते हैं पिकॉग के punk की अब पिकॉग के punk कैसे बनाएंगे वो आप समझिये सबसे पहले हम यहां touch करेंगे push करेंगे इस तरह से बनाएंगे एक layer का design ठीक है again touch किया push किया एक layer कुछ इस तरह से and one again हम यहां पर touch करेंगे push करेंगे एक layer कर design देंगे इस तरह ठीक है पहली layer छोटी फिर दूसरी बड़ी फिर उससे बड़ी ठीक है अब क्या करेंगे यहां पर हम बनाएंगे इस तरह से outline इसको हम करेंगे double outline again outline इस तरह से अब हम एक एक line को अच्छे से बनाएंगे इस तरह से ठीक है छोटी छोटी line देनी है कुछ लोग इसमें shade बना सकते हैं लेकिन shade से finishing नहीं आएगी ठीक है इसको हम कर देंगे guys bold कुछ इस तरह clear है guys अब क्या करना है वो समझे आपको इस तरह से outline देनी है again outline फिर आपको यह layer बनानी है जितनी बढ़िया आपकी layer बनेंगी उतना अच्छा आपका यह pick up का design बनेगा और खिलके आएगा ठीक है कुछ इस तरह से इन दोनों finger को joint कर लीजिए अब इस तरह से फिर से हमने बनाया है outline फिर again outline ठीक है अब हम layer देंगे इस तरह से एक एक layer को अच्छे से बनाए और single single layer देनी है ठीक है छोटी बड़ी बन जाए कोई सुनी है ठीक है इस तरह से ठीक है guys आप इसको इस तरह से बनाएं कुछ ऐसे आप इधर भी हम ऐसे ही बनाएंगे कुछ इस प्रकार यहां हमने outline दिये ठीक है यहां हमने layer बनाएं एक एक layer को बढ़िया बनाएं finishing से बनाएं इस तरह गैस यकीन मानिये पैटन बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा है ultimate लग रहा है जब आभी किसी के लगाएंगे अपने client के या फिर अपने किसी neighbor के या फिर किसी relative के तो आपका design न उभर गाएगा ठीक है इस तरह से अब इसके उपर हम बनाएंगे outline का design कुछ इस तरह ठीक है यहां लेयर बनाएंगे तो guys फटा फट से मैं इसको पूरा cover up करता हूँ guys peacock कुछ इस तरह से बनेगा अब हम बनाएंगे इसकी यहां फर leave इसका punk कुछ इस तरह से इधर भी ठीक है guys यह हमने peacock के design पूरा overall cover up कर दिया है अब हम बात करते हैं यहां पर फिंगर के design को देना हो तो हम फिंगर पर क्या बनाएंगे ठीक है उसको समझते हैं इस finger खोलो बस ऐसे रखना अब यहां पर हम बनाएंगे outline कुछ इस तरह से outline बनाने के बाद यहां पर हम बनाएंगे small circle के design like this one एक एक design को अच्छी से बनाना है और guys अब ही तक अगर आपको design अच्छा लगा है तो like जरू कर दें और आपको यह design कैसा लगा है अपनी आपकी अपनी क्या राय है क्या opinion है कॉमेंट करके जरू बताएं peacock आपको कैसा लगा है और जो आप किसी के हाथ पर लगाएंगे तो guys मचा आजाएगा ठीक है यहाँ पर आपनाएंगे इस प्रिकार से small circle के design ठीक है यह बना दिया अब हम यहाँ पर बनाएंगे round circle के design कुछ इस तरह round circle के बाद यहाँ पर हम touch करेंगे push करेंगे एक layer देंगे कुछ इस तरह again touch किया push किया एक layer दी और इसको हमने guys अंदर की तरह turn कर दिया यहाँ भी touch किया push किया एक layer दी इधर भी guys एक layer दी clear guys यह finger के design है कुछ इस तरह से अब बात करते हैं last thumb के design की ठीक है thumb का design कैसे बनेगा thumb का design भी guys इसी प्रिकार से हम बनाएंगे bold outline उसके उपर small circle के design कुछ इस तरह से और यहाँ पर guys हम बनाएंगे round circle का design यहाँ पर यह layers and drop again layer and drop clear है guys overall design का look देखिए अब कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा हो guys इस तो like 0 करना मिलते हैं बहुत जल्द नई class में नई training में आप सब्सकार thank you so much guys आप सब्सक्राइब